Hello friends, welcome once again in the video. आज इस टॉपिक पर हम बात करेंगे वो है Geometric Dilution, जिसका एक और नाम है असेंडिंग ऑर्डर ऑफ मिक्सिंग। ये मेनली काम आता है जब आपके पास आपको दो ड्रग मिक्स करनी हो, एक कम क्वांटिटी में है, एक ज्यादा क्वांटिटी में है, या फिर एक ड्रग जो बहुत पोटेंट है कम क्वांटिटी में है जिसको डाइल्यूएंट के साथ बाइंड करना है। तो जब दो कंपोनेंट जो एक दूसरे से बिल्कुल अलग हैं क्वांटिटी में, उस समय आपको यूज करना है geometric dilution method. So let us see now geometric dilution क्या है। It is a method of mixing mainly of powders. ये पाउडर्स को मिक्स करने का एक मेथड है। Geometric dilution method is used when there is need to mix small amount of drug with large amount of another ingredient or diluent. ये एक डाइल्यूशन मेथड है जब हमें मिक्स करना हो छोटी अमाउंट ड्रग को एक लार्ज अमाउंट ड्रग के साथ या फिर डाइल्यूएंट के साथ। जैसे ये पाउडर आपके सामने स्मॉल अमाउंट में है और ये आपके सामने लार्ज अमाउंट में। हमें क्या करना है, मिक्स करना है। तो जब स्मॉल अमाउंट को लार्ज अमाउंट के साथ मिक्स करना है, याद रखना हमें मेथड यूज करना है जिसका नाम है geometric dilution. When small amount substance is to be mixed with a large amount of diluent, geometric dilution method is used to ensure uniform distribution of the potent drug. अब सवाल ये उठता है कि Geometric Dilution method ही क्यों यूज होता है? क्योंकि दोनों ड्रग या दोनों कंपोनेंट स्मॉल और लार्ज अमाउंट में है, तो हमें यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन रखना है ड्रग का, इसलिए Geometric Dilution method use किया जाता है। This method is specially indicated when the potent substance and other ingredients are having the same color and a visible sign of mixing is lacking. जब दोनों कंपोनेंट एक ही कलर के हों, स्मॉल अमाउंट और लार्ज अमाउंट, तो हमें पता ही नहीं लगेगा कि मिक्सर, मिक्सिंग हो रही है या प्रॉपर हो रही नहीं हो रही। उस केस में हमें Geometric Dilution method use करना होता है। Mixing of both quantities, small and large, is done in mortar through by trituration method. मतलब ये जो मिक्सिंग होती है स्मॉल और लार्ज अमाउंट की, ये थॉरली मिक्सिंग होती है trituration method. Now the question arises, what is trituration method? तो मोर्टार और पेसल को यूज कर कर आप स्मॉल और लार्ज अमाउंट जो उसमें यूज कर रहे हो और मिक्स कर रहे हो, ये मेथड कहलाता है trituration method. In this method the drug present in smaller quantity is placed in the mortar with an equal amount of the other ingredient. अब सवाल उठता है कि मिक्स कैसे करें।
तो जो ड्रग आपकी स्मॉल क्वांटिटी में है उसे पहले मोटर में रख लेंगे और साथ में इक्वल अमाउंट रखेंगे जो कंपोनेंट ज्यादा क्वांटिटी में है। तो ये रहा आपके सामने समझाने के लिए, ये कम क्वांटिटी में है ड्रग, ये ज्यादा क्वांटिटी में ड्रग है। इन दोनों को हम लेंगे बराबर अमाउंट में मोटर और पेस्टल के अंदर, मोटर के अंदर लेंगे और पेस्टल से हम उसको मिक्स करेंगे। हम ट्रिचुरेट करेंगे और ट्रिचुरेट करने के बाद इक्वल अमाउंट का हमें मिक्सचर मिलेगा जो ए और बी का रहेगा। उसके बाद हमें क्या करना है, the two materials are triturated until they are well mixed. इन दोनों को ट्रिचुरेट करना है जब तक ये अच्छे तरीके से मिक्स नहीं हो जाते हैं। Then उसके बाद an equal amount of the diluent is again added to the mixture. उसके बाद ये जितनी क्वांटिटी है उतनी क्वांटिटी लार्ज वाली या तो ड्रग हो सकती है या डाइल्यूएंट लेनी है, ये लेनी है वापस और इस मिक्सचर में ऐड करनी है। And trituration is repeated until they are intimately mixed. और वापस हमें ट्रिचुरेट करना है, यही वाला मेथड हमें अडॉप्ट करना है। This procedure is repeated until all the powders have been combined and thoroughly mixed. ये हमें रिपीट करना है जब तक ये पूरा का पूरा पाउडर कंज्यूम नहीं हो जाए या पूरा मिक्स नहीं हो जाए। आपको याद रखना है कि best mixture is obtained when components are mixed in equal proportions by weight और वॉल्यूम। बेस्ट मिक्सचर जब भी मिल सकता है जब कंपोनेंट्स इक्वल वॉल्यूम में मिले हुए हों, चाहे वेट से चाहे वॉल्यूम से, और इसके लिए Geometric Dilution मेथड ही बेस्ट है। तो ये भी आपको याद रखना है कि if large difference between proportion of powder to be mixed then use Geometric Dilution. अगर हमें ऐसे दो कंपोनेंट मिक्स करने हैं जो एक दूसरे से बिल्कुल भिन्न है, एक बहुत कम है और एक बहुत ज्यादा है, तो हमें Geometric Dilution मेथड यूज करना है, जिसका एक और नाम है ये आपके सामने। Geometric Dilution मेथड को असेंडिंग ऑर्डर ऑफ मिक्सिंग भी बोलते हैं या फिर Geometric Dilution मेथड भी बोलते हैं। अब एग्जाम्पल लेते हैं कि कैसे कै, उससे आपको क्लियर हो जाएगा Geometric Dilution मेथड में मिक्सिंग कैसे होती है। हमारे सामने एग्जाम्पल है जहाँ पर हमें 5 ग्राम एक पाउडर को 1000 ग्राम दूसरे पाउडर सैंपल के साथ मिक्स करना है। तो ये रहा आपके सामने एग्जाम्पल, एक तो है स्मॉल अमाउंट में और एक है लार्ज अमाउंट में। तो ये तो रहा लार्ज अमाउंट, ये स्मॉल अमाउंट। हम क्या करेंगे, सबसे पहले ये जो स्मॉल अमाउंट है ये हमने ले लिया, तो 5 gram of one powder is taken, ये हमने ले लिया। और हम क्या करेंगे, 5 ग्राम ऑफ अनदर पाउडर, इसमें से 5 ग्राम और ले लेंगे, तो टोटल कितना हो गया 10 ग्राम। इसे हम मोटर पेसल में लेंगे, ट्रिचुरेट करेंगे, तो 5 और 5 कितना हो गया 10। अब हम क्या करेंगे, ये 10 लेंगे और ये जो ये वाला लार्ज अमाउंट है इसका 10 ऐड करेंगे। तो इस तरीके से 10 ग्राम ऑफ मिक्सचर, इस मिक्सचर की बात हो रही है, plus 10 gram of remaining, मतलब इसमें से अगेन ट्रिचुरेट करेंगे मोटर पेसल की मदद से, कितना बना? 20 ग्राम। अब हम क्या करेंगे, फिर 20 gram of this mixture is taken, ये वाला 20 ग्राम और 20 gram of remaining powder, again इसमें से 20 ग्राम, दोनों को मिलकर ट्रिचुरेट करेंगे पेसल मोटर की मदद से, कितना हुआ? 40 ग्राम। ये प्रोसीजर रिपीट होता रहेगा, हमने रिपीट किया, फिर रिपीट किया, फिर रिपीट किया। अब लास्ट में क्या होगा, थोड़ा सा अमाउंट बच जाएगा। तो रिपीट करने के बाद अगर थोड़ा सा अमाउंट बचता है रिपीट करते करते, तो मिक्सचर जो मिलता है हमें लास्ट में, it is mix with remaining amount of powder. जो पाउडर बचता है उसको इसके साथ मिक्स किया जा सकता है। और इस तरीके से जो समस्या आ रही थी कि छोटे को बड़े के साथ कैसे मिक्स करो, क्योंकि छोटे को बड़े के साथ मिक्स करना एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, स्पेशली पाउडर्स के साथ, तो उसी समय हमें ऐसे मेथड को फॉलो करना है। ये सिर्फ पाउडर नहीं, ऑइंटमेंट के साथ भी ऐसा ही किया जाता है। जब हमें मेडिकेटेड ऑइंटमेंट बनानी होती है और पाउडर को इनकॉर्पोरेट करना होता है ऑइंटमेंट बेस के साथ। तो दो ये है आपका कंप्लीट Geometric Dilution मेथड। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो प्लीज आप लाइक कीजिए, लाइक के साथ आप कमेंट जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ऐसे ही वीडियो आपको मिलते रहेंगे और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें ताकि जब भी नया वीडियो रिलीज हो आपके पास इंफॉर्मेशन पहुंच सके। Thank you, best of luck, keep in touch.